नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आप सभी का स्वागत। Madhya Pradesh के ऐसे लोग जो अपनी कला, संस्कृति और धरोहर को संजोए रखना चाहते हैं, ये खबर उनके लिए है। उन्हें ज्यादा खुशी होगी यह खबर सुनकर कि Madhya Pradesh की धरोहर को संजोने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बड़ी घोषणा की है। दरअसल सीएम शिवराज ने कहा कि ट्राइबल म्यूजियम को विश्वस्तरीय बनाए जाने के प्रयास किए जाएंगे। इसके अलावा म्यूजियम में पर्यटक आकर रुकें और इसे पूर्ण रूप से देखें, इसके लिए व्यवस्थित व्यवस्था की तैयारी की जा रही है। इतना ही नहीं, उन्होंने मानव संग्रहालय को पुनर्जीवित करने और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भी पर्यटकों के ठहरने के प्रस्ताव तैयार किए हैं। समीक्षा बैठक के दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि नए संग्रहालय को उपयोगी बनाया जाए, जिसे नई पीढ़ी देखे, जाने और समझे। इसके साथ ही नई पीढ़ी इतिहास और ज्यादा रोचक तरीके से अपने अंदर समाहित करे। सीएम शिवराज ने कहा कि पर्यटक आकर्षित होकर आएं और अपने आप को रोमांचित महसूस कर सकें, ऐसी तैयारियां की जाएं। पुराने संग्रहालय को भी रुचिकर और प्रेरक बनाया जाए ताकि लोग आकर्षित हों। वहीं नवाचार अपनी खूबसूरती देने के साथ ही साथ इन्हें ज्ञानवर्धक भी बनाया जाना चाहिए। अधिकारियों को निर्देश देते हुए सीएम शिवराज ने कहा कि ओमकारेश्वर में आचार्य शंकराचार्य की प्रतिमा की स्थापना और लेजर शो का कार्य प्रथम चरण को पूरा कर लिया गया है। वेदांत पीठ की स्थापना देश और दुनिया में Madhya Pradesh के लिए एक अद्भुत निशानी होगी। इस कार्य की हर सप्ताह समीक्षा की जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सलकनपुर मंदिर में पर्यटकों को बढ़ावा दिया जाएगा। इसके लिए पर्यटन को बढ़ावा देने के कार्य भी किए जा रहे हैं। सीएम शिवराज ने कहा कि प्रदेश में अब पूर्व पूरा संपदा है, इसकी महत्ता को लोगों तक पहुंचाया जाना चाहिए। टूरिस्ट सर्किट बनाया जाए। इंदौर में लालबाग पैलेस का मूल स्वरूप को बरकरार रखते हुए उसे कुशाभाऊ ठाकरे सभागार की तरह विकसित किया जाए। वहीं शिव की प्रतिमा के अभिप्राय पर केंद्रित पुस्तक और परमवीर चक्र विजेताओं पर आधारित ब्रोशर का भी विमोचन किया है।